नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने ऑनलाइन संस्थान Pariksha Plus में। मैं आलोक शुक्ला एक बार पुनः आप सभी का स्वागत करता हूँ। बच्चों, मेरे पीछे जो आप पेपर की कटिंग देख रहे हो, ये कटिंग आज की है, लेकिन जो खबर है ये दो तीन दिन पहले ही पुरानी है। और देखा जाए तो ये महीनों पुरानी खबर है कि एसएससी इस बार सबसे ज़्यादा वैकेंसीज लेके आ रही है। और ये बात सही है, केंद्र में अगर देखा जाए तो वैकेंसीज रेलवे और एसएससी का हमेशा ये माना गया है कि इन्हीं से सबसे ज़्यादा वैकेंसीज आती हैं। और इस बार एसएससी देखा जाए तो इस बार बहुत ज़्यादा वैकेंसी लेके आ रही है। और सबसे अच्छी बात यह है कि ऐसे आ, युवा वर्ग जो ऐसे अभ्यर्थी हैं जो किसी एक रोजगार के एक नौकरी के चक्कर में कहीं ना कहीं अवसर तलाश रहे हैं, उनके लिए ये वर्ष बहुत ही अच्छा हो सकता है। तो अब आप ऐसा समझिए कि तिहत्तर हज़ार तीन सौ तैंतीस पद एसएससी ने अभी तक जारी कर दिया है और अभी भी पद इसके बढ़ सकते हैं। सबसे बड़ी बात यह है, आपने थंबनेल देख लिया होगा और मैं आपसे बस इतना यही कहना चाह रहा हूं कि ये वर्ष आप इसमें मौका भुना लीजिए, अब शांत मत बैठिए, एकदम से अपनी तैयारी में जुट जाइए। और जो एक डर रहा है, मैंने देखा है कि बच्चों से ये सेशन बनाने का मतलब केवल इतना सा है बच्चों की आपके जो दिमाग में एक डर बना हुआ है कि एसएससी में हमसे नहीं हो पाएगा, वो एसएससी एकदम बदल चुकी है और cgl ने अपना रूप बदला ही है, आगे चल के सीएचएसएल भी रूप बदलेगा और भी बहुत जगह उनके रूप बदलने वाले हैं, उनके बारे में चर्चा हमने पूर्व के वीडियो में कर रखी है। आज के इसमें खबर क्या है इस चीज़ को देख लें तो ये आप देख सकते हो कि सीधा यहाँ पे सीधा बोला है तिहत्तर हजार तीन सौ तैंतीस रिक्त पदों पर भर्ती करेगा कर्मचारी चयन आयोग। और ssc cgl की बात करूं तो वो अगर टोटल देखा जाए कि कितने उसमें वैकेंसी निकालता है, कितने पद लेता है, कौन-कौन से विभाग, कौन-कौन से मंत्रालय के लिए वो रिक्रूट करता है, तो cgl हो गया, सीएचएसएल हो गया, एमटीएस हो गया, जीडी हो गया, स्टेनो, आईएमडी हो गया जो आपका अभी साइंटिफिक असिस्टेंट का है मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट का, जीएसटी जूनियर हिंदी ट्रांसलेटर हो गया, दिल्ली पुलिस हो गया, ऐसे तमाम बहुत सारे। और देखा जाए तो सबसे ज़्यादा जो पद है, सबसे ज़्यादा पद की बात किया जाए तो वो एक तो सबसे ज़्यादा यहाँ पे आया है जीडी में चौबीस हज़ार पद सबसे ज़्यादा यहाँ पे, उसके बाद cgl में इक्कीस हज़ार पद लगभग, इन दोनों में देखा जाए तो बीस बीस इक्कीस इक्कीस चौबीस हज़ार यहाँ पे, इक्कीस हज़ार यहाँ पे, लगभग पैंतालीस हज़ार पद मिला के केवल यहाँ पे हो गए हैं। पैंतालीस हज़ार पद आप बोल सकते हो यहाँ पे हैं। और ये फ्रेश वैकेंसी है, ऐसा नहीं है कि ये पुरानी की वैकेंसी है। मैक्सिमम 2022 का जितना उसने कैलेंडर दिया था उसका तो निकाल चुका है, लेकिन ये जो आपके तिहत्तर हज़ार तीन सौ तैंतीस वैकेंसी है ये फ्रेश वैकेंसी है। इनमें से कुछ ही वैकेंसी जो अभी चल रही है, जो दिल्ली पुलिस वाली है, करीबन सात साढ़े सात हज़ार, मतलब आप ऐसे बोल सकते हो कि अभी भी साठ हज़ार से ज़्यादा पद भरे जाने हैं जिनके अभी पेपर होने हैं, जिनके फॉर्म अभी भरे जाने हैं, जिसमें से अभी cgl का फॉर्म ये हो गया है, अभी लास्ट डेट आईएमडी का फॉर्म चल रहा हुआ चल रहा है। सीएचएसएल और स्टेनो बहुत जल्दी आने वाला है, एमटीएस अभी बहुत जल्दी आने वाला है। तो ये दोनों तो फॉर्म चल रहे हैं, जूनियर हिंदी ट्रांसलेटर और स्टेनो, और जीडी का, एमटीएस का, सीएचएसएल का ये आपका अपकमिंग मंथ में आने वाला है। अब सबसे बड़ी बात यह है कि अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, आप चाहे राज्य स्तरीय परीक्षा की तैयारी कर रहे हो, चाहे केंद्र स्तरीय परीक्षा की तैयारी कर रहे हो, एक बात आपको समझना चाहिए कि इस बार आप एसएससी का फॉर्म जरूर भरिए और उसकी तैयारी भी जरूर करिए। क्यों? क्योंकि इतना ज़्यादा पद कभी नहीं आया था। और अभी मैं cgl की बात करूं तो cgl एक ऐसा परीक्षा है जो पहले तो कई सारे फेजेज होते थे, अब तो केवल आपको एक पेपर देना है, भले ही आपको प्रीलिम्स और मेंस देना है, बट प्रीलिम्स का कोई मतलब नहीं रह गया, वो केवल क्वालिफाइंग है। आप केवल उसमें मेरिट में आओ और मेंस में बैठोगे, उसके बिहाफ पे आपका केवल सिलेक्शन होगा। उसके बाद से आपका यहाँ पे सब कुछ हटा दिया गया, डिस्क्रिप्टिव वगैरह, केवल टाइपिंग और बहुत बेसिक से टाइपिंग है, और जो टाइपिंग वाले बच्चे उनके लिए तो cgl बहुत अच्छा है। ऐसे ही बच्चों सीएचएसएल में भी, क्योंकि डिस्क्रिप्टिव की वजह से ही cgl हटाया गया है, पैटर्न बदला है, सीएचएसएल में भी आपके मन का पैटर्न आने जा रहा है, और स्टेनो वाले जो हैं आपके मन का पैटर्न तो पहले से था ही। बच्चों का सबसे ज़्यादा जो डर होता है वो मैथ्स और इंग्लिश होता है एसएससी के बच्चों के लिए। दोनों का ही रोल कम करके, इंग्लिश भी बहुत हद तक कम हो गई, मैथ्स भी बहुत हद तक कम हो गया है, और अब जीएस का, रीजनिंग का भी रोल और कंप्यूटर का भी रोल बराबर हो गया है। तो अब कहीं ना कहीं सारे लोग एक ही पाली में आ गए हैं और अब कहीं ना कहीं आपका जो कंपटीशन है वो भी आसान हो गया है। आपको एक अनु आ, क्या मिल रहा है, अवसर मिल रहा है। और ऐसे में सारे बच्चों को बोलना चाहूँगा जो एसएससी से कहीं ना कहीं घबरा रहे थे, वो एक बार इसमें तैयारी करें। और बहुत, क्योंकि इस बार अवसर अगर चूक गए तो शायद इतनी ज़्यादा वैकेंसीज बच्चों कभी नहीं है। शायद आप किसी राज्य स्तरीय परीक्षा में 100, 200, 300 पद के लिए लगे हो। मैं आपसे ये बोलूँगा कि अभी आप उनको साइड में छोड़ दो और एसएससी आपके लिए ज़्यादा आसान है, आप उन पर ज़्यादा फोकस हो जाओ। थोड़ा सा आप बोलोगे तैयारी कहाँ से करें, तो भाई आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। टीम Pariksha Plus ऑलरेडी आपके लिए इतने ज़बरदस्त तरीके से सारी चीज़ें कराती है और इस बार एसएससी के लिए तो हम बहुत ज़्यादा व्यापक रूप से आपकी तैयारी करवाने वाले हैं और इसकी घोषणा भी बहुत जल्द करने वाले हैं। और बाकी जो आप Pariksha Plus ऐप इंस्टॉल करके वहाँ पे जो भी चीज़ें देख सकते हो, कोर्स वगैरह, वो वहाँ पे जाके देख सकते हो। अच्छा, एक खास बात जो इसमें न्यूज़पेपर में दिया है उसके मैं यहाँ पे जिक्र करूँगा। इसमें एक चीज़ लिखा हुआ है कि एसएससी की नौकरी को यूपी बिहार के युवाओं में होड़, मतलब यूपी बिहार के ही बच्चे सबसे ज़्यादा एसएससी की नौकरी में कंपटीशन बढ़ा रहे हैं। ऐसा क्यों है, मैं तो ये पूछूंगा। और सबसे बड़ी बात है कि अन्य राज्य वाले भी क्या नहीं भर रहे, भर रहे हैं, बट अगर आप आंकड़ा देखो तो उनमें आप कहीं भी देखोगे तो 35%, ये देखो एसएससी का सबसे बड़ी भर्तियों में से एक एमटीएस जो पिछली बार हुआ था उनतालीस लाख तैंतीस हज़ार एक सौ उन्नीस में से तेरह लाख उन्यासी हज़ार नौ सौ सत्तावन केवल कहाँ के थे, कहाँ, यही यूपी और इसके बिहार के थे 35%। और एक बात और मैं देखा हूं कि जो यूपी बिहार में भी देखा जाए तो उत्तर प्रदेश का जो पश्चिमी इलाका है वहां के बच्चे ज़्यादा एसएससी की तरफ जा रहे हैं। और अगर हम पूर्वी इलाके की बात करें तो वो ऐसा लगता है हारे हुए हैं या एकदम से छोड़ दिए कि नहीं चलो अब राज्य स्तरीय इलाहाबाद हाई कोर्ट की कोई परीक्षा आ जाए या फिर कहीं यूपी ट्रिपल एस सी आ गया, या आप किसी अन्य राज्य के अन्य राज्य स्तरीय परीक्षा की आप तैयारी कर रहे हो, एमपी स्टेट की, राजस्थान स्टेट की, तो वहाँ पे आप ज़्यादा कंफर्टेबल महसूस कर रहे हो, यहाँ पे नहीं। तो अब वो समय नहीं रह गया है। मैं बोलूँगा कि ये जो कहीं ना कहीं आंकड़ा है, इस आंकड़े को बदलना है और सभी लोग बराबर रूप से सभी लोग इसमें तैयारी करो और बहुत बेहतरीन तरीके से इस बार बहुत अच्छा आपका अवसर भी है। और मैं चाहूँगा कि एक पद आप अपने झोली में लेके जाओ। एसएससी की कोई भी वैकेंसी खराब नहीं होती, कोई भी छोटी नहीं होती, हर पद, हालांकि नौकरी तो आज के समय में कोई भी छोटी नहीं होती, सभी बहुत महत्वपूर्ण है, तो इस कारण से आप करो। इसका एक ऑफिशियल जो आंकड़ा आया था वो भी मैं आपको दिखा दूँ, हाँ वो भी मैं दिखा दूँ, ये अगर आपको क्लियरली दिख रहा हो, ये एसएससी डीओपीटी और एसएससी की तरफ से, ठीक है, डीओपीटी एसएससी की तरफ से अलग अलग कितने विभाग में कितनी वैकेंसीज हैं उसका एक लेखा जोखा आपके सामने है। ना क्लियर दिख रहा हो तो मैं इसका थोड़ा सा ब्राइटनेस कम कर दे रहा हूं ताकि आपको ये थोड़ा सा अच्छा दिखने लग जाए। देखो तो ये आपका अगर इसमें देखो, ये department wise vacancies reported as on पाँच नौ दो हज़ार बाईस, ये एसएससी के द्वारा है, आप यहाँ पे देख सकते हो, ऑफिस मेमोरेंडम है, इसे आपने देख भी लिया होगा, जो नहीं देखे होंगे उनको मैं बता दूं। और ये अलग अलग जैसे सीईडीपी होता है तो दिल्ली पुलिस में जो कांस्टेबल एग्जीक्यूटिव होते हैं उनके पद, बाकी तो नहीं है, लेकिन अगर आप लास्ट में देखोगे जैसे दिल्ली पुलिस में ही चौंसठ सौ तैंतीस, तो ये फाइनल में अगर आप इनका देखोगे तो ये काफ़ी ज़्यादा संख्या में इनके फाइनल में पद हैं। सी डी पी के चौंसठ सौ तैंतीस पद हैं। ऐसे cgl के अगर आप देखो तो बीस हज़ार आठ सौ चौदह पद कितने हैं, बीस हज़ार आठ सौ चौदह पद ये किसके हैं, ये केवल cgl के हैं। cgl में जैसे सीबीडीटी हो गया, इनकम टैक्स हो गया, एनआई हो गया, इन सब में बहुत सारे जो पद होते हैं ये सारे इसमें आ रहे हैं। एसएससी हो गया, एसओ हो गया। उनतीस सौ साठ ये सीएचएसएल में पद हैं, चौबीस हज़ार छः सौ पाँच ये जीडी में पद हैं, सात सौ सतहत्तर ये अभी देखना पड़ेगा किसमें है, हाँ एक बार देख लेते हैं कि सात सौ सतहत्तर किसमें कह रहा है, डीपी एमटीएस में है ना, एमटीएस में इस बार नहीं, सीटीजीडी में, हाँ DP M Delhi police MTS में सात सौ सतहत्तर पद हैं और उनतीस सौ उनसठ पद देखा जाए तो जेईई ये जूनियर इंजीनियर वाले में भी काफ़ी तीन हज़ार पद अच्छे से खासे आ रहे हैं, इस बात को ध्यान देना। अच्छा एक चीज़ और, जूनियर हिंदी ट्रांसलेटर का देख लो, और एक जो अभी आईएमडी का चल रहा है, आईएमडी का यहाँ पे पाँच सौ पचास पद का ब्यौरा दिया गया और 950 990 पद उसने पहले ही निकाल दिया है। इसका मतलब कि ये 550 और 990 दोनों मिलके आईएमडी के भी पद बढ़ सकते हैं, तो 1400 1500 पद आईएमडी के बढ़ सकते हैं, इस बात का ध्यान देना, ठीक है। अभी ये बहुत कंफर्म जानकारी नहीं है, बट जैसा कि आंकड़ा बता रहा है तो आईएमडी के कितने हो सकते हैं, आईएमडी के देखा जाए तो 550 यहाँ पे दिखा रहा है और 990 जिस पे रिक्रूटमेंट चल रहा है, तो इन दोनों को जोड़ के अगर देखा जाए तो लगभग 1500 पद, लगभग कितने पद, 1500 पद यहाँ पे आप देख सकते हो आईएमडी के हो सकते हैं। तो आईएमडी भी इस बार बहुत अच्छी वैकेंसी निकाली है एसएससी ने। आप चाहो तो cgl की तैयारी में आईएमडी, उसमें केवल फिजिक्स और कंप्यूटर साइंस, फिजिक्स वालों को फिजिक्स, कंप्यूटर साइंस वालों को कंप्यूटर साइंस, इलेक्ट्रॉनिक्स वालों को इलेक्ट्रॉनिक्स पढ़ना है। बाकी आपका जो 100 पैटर्न है वो cgl के प्रीलिम्स लेवल का ही है और वो भी आसान आता है, तो आईएमडी भी बहुत आसान है। तो बच्चों अवसर मत चूको, तिहत्तर हज़ार पद बहुत ज़्यादा पद होते हैं और मैं चाहूँगा कि इस बार आप लोग एसएससी की तैयारी करो। एसएससी से संबंधित कोई भी इंफॉर्मेशन अगर आपको चाहिए, कुछ भी आपको कोई समस्या है, तैयारी कैसे करें, क्या बुक होनी चाहिए, क्या स्ट्रेटेजी होनी चाहिए, तमाम सारी चीज़ें आप हमसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। और अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लो। एसएससी में इस बार Pariksha Plus बहुत विधिवत तरीके से आपकी तैयारी करवाने वाला है, तो ऐसे सारी इन्फॉर्मेशन आपके सामने यहाँ पे टीम Pariksha Plus आपके लिए लेके आएगी। फिर मिलेंगे, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार सभी का।